तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं YouTube channel monetization के बारे में। तो अभी हाल फिलहाल में आप लोगों ने YouTube के ऊपर ऐसी बहुत सी वीडियो देखी होगी जिसमें लोगों ने आपको बताया होगा कि YouTube के ऊपर कई ऐसे चैनल हैं जिनके चैनल पे दस, बीस, तीस या फिर पचास, सौ, डेढ़ सौ सब्सक्राइबर हैं, लेकिन जो उनका मोनेटाइजेशन है वो YouTube ने इनेबल कर दिया है और उनकी वीडियो पे ऐड भी आ रहा है। लेकिन जैसा कि आपको पता ही होगा कि YouTube के ऊपर किसी भी चैनल का मोनेटाइजेशन इनेबल करने के लिए उसके चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम होना ज़रूरी है, तभी जो है उनका चैनल मोनेटाइज होगा। तो अब जिनके चैनल पे दस, बीस, तीस या फिर पचास सब्सक्राइबर हैं लेकिन उनके चैनल का मोनेटाइजेशन ऑन हो गया है, तो ये कैसे ऑन हुआ इसके बारे में तो हम बात करेंगे ही करेंगे, साथ में इससे रिलेटेड कुछ जो क्वेश्चन है उनके आंसर भी मैं आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। लेकिन इससे पहले हम कुछ चीज़ों के बारे में और बात कर लेते हैं।
यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको इस टॉपिक से रिलेटेड काफ़ी ढेर सारी वीडियो देखने को मिल जाएंगी।
देखिए
यहाँ पे लोगों ने अपने अपने ओपिनियन को शेयर किया है, कुछ लोगों ने बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है, वहीं कुछ लोगों ने क्या किया है कि सिर्फ व्यूज़ पाने के चक्कर में लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन भी दे डाली है।
तो यहाँ पे कुछ लोगों का कहना है कि अगर आपका चैनल जो है दो हज़ार तेरह या दो हज़ार चौदह का है तो ऐसे में यूट्यूब आपके चैनल का मोनेटाइजेशन इनेबल कर देगा। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि अगर आपका चैनल जो है दो हज़ार तेरह दो हज़ार चौदह का है तो ऐसे में अगर आप यूट्यूब को मेल करते हैं मोनेटाइजेशन के लिए तो वो आपका मोनेटाइजेशन जो है इनेबल कर देगा। वहीं इससे एक लेवल ऊपर कुछ लोगों का कहना है कि भाई अगर आप जो है यूट्यूब को एम सी एन से जोड़ देते हो तो ऐसे में आपका यूट्यूब चैनल जो है मोनेटाइज हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं इन्हीं सब सवालों का जवाब देने वाला हूँ विद प्रूफ के साथ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पूरी तरीके से और आपके सारे क्वेश्चन के आंसर मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो गाइस पहला क्वेश्चन ये है कि क्या यूट्यूब के ऊपर वाकई में ऐसे चैनल हैं जिनके चैनल पर दस, बीस, तीस, चालीस सब्सक्राइबर हैं और उनका चैनल जो है यूट्यूब ने मोनेटाइज कर दिया है। तो यहाँ पे एक यूट्यूबर है, उन्होंने अपना यूट्यूब चैनल मुझे लॉगिन करने की परमिशन दी और मैंने उस चैनल को अभी लॉगिन करके रखा है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि कैसे जो है मोनेटाइज यहाँ पे उनका हो रखा है। तो देखिए यहाँ पे जो इनका चैनल मैंने लॉगिन कर रखा है, तो अगर आपको दिखाऊँ तो इनका नाम, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं शाह टेक हुसैन, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं इनके क्रिएटर स्टूडियो में जाऊँ, ठीक है, तो आपको यहाँ पे दिखा पाऊँगा कि इनके कितने सब्सक्राइबर हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इनके उनतीस सब्सक्राइबर हैं और छः सौ चौवालीस व्यूज़ हैं। और अगर आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो your estimate revenue आप देख सकते हैं कि जो zero point zero two dollar यहाँ पे इनकी रेवेन्यू दिखा रहा है, ठीक है। अब मैं आपको वीडियो मैनेजर में ले चलता हूँ। तो चलिए वीडियो मैनेजर में, और यहाँ पे वीडियो मैनेजर में आ जाते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो इनकी वीडियो के सामने जो है ग्रीन कलर का ये सिंबल देखने को आपको मिलेगा, डॉलर का, ग्रीन कलर का। तो यहाँ पे ये जो वीडियो है सारी मोनेटाइज है। और यहाँ पे देखिए कोई वीडियो जो है प्राइवेट भी नहीं है, ठीक है, आप देख सकते हैं।
तो यहाँ पे मैं आपको जो है इनकी एक वीडियो भी ओपन करके दिखा देता हूँ। जैसे कि एडिट में चलते हैं और एडिट में जाने के बाद आपको यहाँ पे मोनेटाइजेशन स्टेटस दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ पे ये देखिए बेसिक इन्फॉर्मेशन, ट्रांसलेशन और यहाँ मोनेटाइजेशन। देखिए मोनेटाइजेशन पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मोनेटाइजेशन विद एड्स इनेबल है और सारी एड्स जो है प्रॉपर यहाँ पे लगी हुई हैं। इसके अलावा जो है मैं आपको इनके चैनल के स्टेटस एंड फीचर में भी चल के दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे चलते हैं, क्लिक करते हैं चैनल पे।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं सार टेक हुसैन, और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मोनेटाइजेशन इनेबल दिखाएगा आपको, ठीक है, इनेबल्ड लिखा हुआ है। कई लोगों की वीडियो में आपने देखा होगा कि उनकी वीडियो में इनेबल लिखा रहता है, ठीक है, तो वो लोग एडिटिंग करके जो है वहाँ पे चिपका देते हैं। जबकि अगर किसी का भी चैनल मोनेटाइज होगा तो यहाँ पे आपको इनेबल्ड लिखा हुआ दिखाई देगा, ठीक है, इनेबल्ड लिखा होगा हमेशा जिसका भी चैनल यहाँ पे मोनेटाइज होगा। तो यहाँ पे व्यू मोनेटाइजेशन सेटिंग पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे भी आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए मोनेटाइजेशन इनेबल्ड है। तो इस चैनल का जो मोनेटाइजेशन है वो इनेबल है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो नीचे आपको कोई भी काउंटडाउन यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। जैसा कि अगर आप देखोगे कि कोई भी नया चैनल होता है तो वो उसका वॉच टाइम या सब्सक्राइबर पूरे नहीं है तो आपको यहाँ पे नीचे काउंटडाउन दिखाई देता है, बट इनके चैनल पे यहाँ पे आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा जो है एक चीज़ की मुझे परमिशन नहीं है इनके एडसेंस को दिखाने की, लेकिन फिर भी मैं आपको इनका एडसेंस दिखाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इनका एडसेंस खोल लेता हूँ, एडसेंस डॉट कॉम लिख लेते हैं सिंपली, और मैंने पहले से लॉगिन करके सब कुछ रखा है ताकि आपको जल्दी से दिखा पाऊँ। तो ये देखिए इनका एडसेंस है, ऊपर आप यहाँ पे लोगो देख सकते हैं, लोगो पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो देख सकते हैं आप सार टेक हुसैन लिखा हुआ आ रहा है। और जो इनका एडसेंस है वो देखिए ये प्रॉपर यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं टुडे सो फॉर का, तो व्यूज़ कम आते हैं, इस वजह से यहाँ पे जो है आपको कम चीज़ें देखने को मिलेंगी, यहाँ पे देख पाएंगे। तो इसके अलावा जो है कुछ लोगों का बोलना है कि भाई जो दो हज़ार तेरह दो हज़ार चौदह का चैनल है वही मोनेटाइज हो रहा है। तो यहाँ पे मैं इस बात का भी आंसर देने वाला हूँ। तो इसके लिए हम चलते हैं इस चैनल के my channel में, ठीक है।
तो यहाँ पे हम इस चैनल के my channel में आ चुके हैं। अब हम चलते हैं अबाउट में, और अबाउट में जाने के बाद जो है अगर आपको यहाँ पे दिखाऊं, ठीक है, तो उसके बाद देखिए उनतीस सब्सक्राइबर, छः सौ चौवालीस व्यूज़, और जो ज्वाइन किया है इन्होंने चौबीस जून दो हज़ार सोलह को ज्वाइन किया है, ठीक है। तो अब जिनका डाउट था कि भाई दो हज़ार तेरह या दो हज़ार चौदह का चैनल है वही मोनेटाइज हो रहा है, तो अब जो डाउट होगा आपका क्लियर हो जाएगा। अगर आपका चैनल जो है दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सत्रह या दो हज़ार अठारह का है या फिर दो हज़ार नौ, दो हज़ार दस का है, कभी भी आपने बनाया हो, इस बात से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर सभी के चैनल यहाँ पे मोनेटाइज हो रहा है बग के कारण, तो आपका चैनल भी मोनेटाइज हो सकता है। तो अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन के बारे में। वो सेकंड क्वेश्चन ये है कि कुछ लोगों ने बोला था कि भाई दो हज़ार तेरह दो हज़ार चौदह का अगर चैनल है आपके पास और अगर आप ईमेल करते हैं तो ऐसे में जो है आपका यूट्यूब चैनल यूट्यूब मोनेटाइज कर देगा, ठीक है, ये बोला था लोगों ने। अब मैं आपको कुछ और दिखाता हूँ, उसके बाद आपको और चीज़ें समझ में आएंगी। तो मैं एक काम करता हूँ, अब चलते हैं अपने यूट्यूब एप्लीकेशन में। तो गाइस ये है मेरा यूट्यूब चैनल और यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ लोगो पे और यहाँ पे चलते हैं my channel पे। My channel पे आने के बाद देखिए ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करते हैं, हेल्प एंड फीडबैक में चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ईमेल सपोर्ट का ऑप्शन और यही आपको डेस्कटॉप मोड में भी देखने को मिलेगा। अगर आपके पास ये ईमेल सपोर्ट का ऑप्शन है तभी आप जो है यूट्यूब को मेल कर सकते हैं और उनसे आप जो है किसी भी टॉपिक के ऊपर अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और अगर आप यहाँ से अगर मेल करेंगे यूट्यूब को तो यूट्यूब आपका जो रिप्लाई है वो चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर ज़रूर देगा, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन है वो किसको मिलता है? जो ईमेल सपोर्ट का ऑप्शन होता है वो उन लोगों को मिलता है जिनका चैनल मोनेटाइज होता है, जिनके चैनल पे एड्स आ रही होती है। तो मेरा चैनल जो है मोनेटाइज है, इस वजह से मुझे यहाँ पे ईमेल सपोर्ट का ऑप्शन मिला है। अब बात करते हैं उन लोगों के बारे में जिनका चैनल आप लोगों ने बताया कि दो हज़ार तेरह दो हज़ार चौदह का चैनल है और उनके चैनल पे जो है मोनेटाइजेशन इनेबल नहीं था, बट उन्होंने ईमेल किया और उसके बाद जो है वहाँ पे यूट्यूब ने उनके चैनल का मोनेटाइजेशन इनेबल कर दिया। तो यहाँ पे देखिए मैं क्या करने वाला हूँ, मैं स्विच करने वाला हूँ दूसरे चैनल पे, ठीक है। यहाँ पे स्विच करते हैं और स्विच करने के बाद एक ऐसे चैनल पे चलते हैं जिसके एक हज़ार से कम सब्सक्राइबर हैं। तो यहाँ पे देखिए इंडियन टेकी मेरा एक चैनल है जो कि मैंने बंद कर दिया है। इस पर क्लिक करते हैं, पाँच सौ बारह सब्सक्राइबर हैं इस पर, ठीक है। अब मैं आपके पहले इसको जो है my channel में चलता हूँ। My channel में जाने के बाद जो है, और यहाँ पे अगर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ, थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद हेल्प एंड फीडबैक पे चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये चैनल जो है मोनेटाइज नहीं है और यहाँ पे आपको कोई भी ईमेल सपोर्ट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। अब इसके अलावा जो है कुछ लोगों ने बोला था कि भाई हमने जो है उन्होंने बताया था कि सेंड फीडबैक पे आप अगर मैसेज करते हो तो ऐसे में यूट्यूब आपके चैनल का मोनेटाइजेशन इनेबल कर देगा। तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप कभी भी यहाँ पे राइट your feedback लिख के भेजते हैं कुछ भी, तो यूट्यूब उसका कभी भी रिप्लाई नहीं करता है, ठीक है। वो एक फीडबैक मान के जो है उसको स्टोर कर लेता है और उसका कोई भी रिप्लाई नहीं करता, उस पर कोई भी रिएक्शन नहीं देता है, ठीक है। तो अगर आप कभी भी जो है फीडबैक भेजते हैं तो ऐसे में आपको कोई भी रिप्लाई नहीं मिलने वाला है। ये सिर्फ यूट्यूब इसलिए डाटा इकट्ठा करता है ताकि अगर आपको कोई दिक्कत है इन फ्यूचर तो उसमें ये कोई समाधान यहाँ पे निकाल सके, ठीक है। ये इसलिए होता है, ठीक है। अगर आपको जो है चैनल मोनेटाइज नहीं है तो आपके में जो है ईमेल सपोर्ट का ऑप्शन आ ही नहीं सकता, और जब ईमेल सपोर्ट का ऑप्शन आएगा नहीं तो आप मेल किसको करोगे। तो हमारा तीसरा क्वेश्चन ये है कि कुछ लोगों ने बोला था कि अगर आप एम सी एन ज्वाइन कर लेते हैं तो ऐसे में आपको जो है चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर की ज़रूरत नहीं है, आपका यूट्यूब चैनल जो है मोनेटाइज हो जाएगा। तो मैं आपको साफ साफ बता देता हूँ कि ये देखिए, ये है फ्रीडम का डैशबोर्ड, ठीक है। अगर आपको नहीं पता है फ्रीडम के बारे में तो फ्रीडम एक एम सी एन है, आप चाहें तो गूगल कर सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कि फ्रीडम क्या है, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कोई भी एम सी एन ज्वाइन करना तो उसके लिए आपको जो है सबसे पहले आपके चैनल पे चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम पूरा करना होगा, एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे करने होंगे और आपको जो है आपका चैनल एडसेंस से लिंक करना होगा। और जैसे ही आपका चैनल पे जो मोनेटाइजेशन है यूट्यूब की तरफ से इनेबल हो जाएगा और आपके चैनल पे एड्स आने लगेंगे, उसके बाद ही आप कोई भी एम सी एन ज्वाइन कर सकते हैं। क्योंकि ये यूट्यूब की पॉलिसी है कि अगर आपके चैनल पे चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम या फिर एक हज़ार सब्सक्राइबर नहीं है तो ऐसे में वो किसी को भी आपके चैनल के साथ मोनेटाइजेशन नहीं करने देगा, चाहे वो एडसेंस हो चाहे वो एम सी एन हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें और दिखा देता हूँ। अगर आपको मेरा लोगो दिखाई दे रहा होगा तो आपको मेरा नाम भी दिखाई दे रहा होगा, और अगर मैं थोड़ा सा नीचे जाऊँगा, ठीक है, तो आप थोड़ा सा मेरा जो है एक रेवेन्यू का झलक भी देख सकते हैं, ठीक है। तो बाकी चीज़ें मैं अब आपको बाद में दिखाऊंगा, ठीक है।
बाकी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा बाद में कि एम सी एन किस तरीके से काम करता है। तो मैं यहाँ पे एम सी एन पे काफ़ी लंबे समय से हूँ और इसके संग काम कर रहा हूँ, तो मुझे पता है कि भाई ये एम सी एन जो है किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से आप जो है एम सी एन के साथ अपने यूट्यूब चैनल को जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे यूसुफ जैक्स का जो दूसरा चैनल था उन्होंने मुझे दिया था, बट मैं उसको इसी वजह से लिंक नहीं कर पाया क्योंकि जो यूट्यूब की पॉलिसी थी वो थोड़ी सी चेंज हो गई और उसके बाद जो है चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर मांगने लगा। तो यहाँ पर हम जो है उस चैनल को एम सी एन के साथ ज्वाइन नहीं कर पाए। तो अब हमारा आखिरी क्वेश्चन ये है कि जो यूट्यूब के ऊपर जिनके दस बीस तीस चालीस सब्सक्राइबर हैं, मतलब कि एक हज़ार से कम सब्सक्राइबर हैं, उनके चैनल मोनेटाइज क्यों हो रहे हैं। तो देखिए मैं पहले भी बोल चुका ये यूट्यूब का एक बग है, ठीक है, एक गड़बड़ चल रही है यूट्यूब के ऊपर, क्योंकि इस समय जो है यूट्यूब के ऊपर बहुत ढेर सारा प्रेशर है कि जितने भी चैनल जिनके चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं उनके चैनल को मोनेटाइज किया जाए। उसी चक्कर में जो है उनके सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ आ रही है, जिसकी वजह से कुछ चैनल जो है वो मोनेटाइज हो जा रहे हैं। तो ये बहुत जल्दी यहाँ पे फिक्स कर लिया जाएगा। और यूट्यूब ने अपने ब्लॉग के कमेंट बॉक्स में भी जो है क्वेश्चन के आंसर दिए हैं और उन्होंने साफ साफ बोला है कि जो भी ऐसे चैनल है जिनका चैनल जिनके चैनल का मोनेटाइजेशन हमसे गलती से ऑन हो गया है, बहुत जल्दी हम उनका मोनेटाइजेशन जो है वापस से डिसेबल कर देंगे। और जब उनके चैनल पे चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद उनके चैनल का मोनेटाइजेशन जो मोनेटाइजेशन जो है वापस से इनेबल कर दिया जाएगा। तो आप लोग में से किसी को भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये सोचते हैं कि आप किसी ट्रिक से अपने चैनल को मोनेटाइज़ कर लेंगे तो शायद ये आप दस या पंद्रह दिन या फिर एक महीने से ज़्यादा नहीं कर पाएंगे। और अगर हो सकता है अगर आप कोई रिस्क लेते हैं तो ऐसे में आपका एडसेंस या फिर कुछ और भी डिसेबल हो सकता है परमानेंटली। जाने से पहले मैं आप सभी को यही बोलूँगा कि मेरा इस वीडियो में किसी को भी टारगेट करने का कोई भी मकसद नहीं था और ना ही है, ठीक है। मैं किसी भी क्रिएटर को यहाँ पे कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ। सारे क्रिएटर का अपना अपना जो है ओपिनियन होता है, वो अपने हिसाब से जो है सब कुछ सही बताते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ फेक वीडियो थी जिसकी वजह से मैंने इतना यहाँ पे बताया आप सभी को। तो गाइस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चन रहते आते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखो, अगली वीडियो में जो है उसके भी आंसर दूंगा, ठीक।